कानपूर में डबल मडर से संसनी खेच कुलासा गोदली बेटी ने प्रेमी के साथ मिल कर माबाप की गलारेद कर कर दी हत्या कानपूर के बर्रादोई EWS कालोनी में सुमवार देर रात गोदली ही बेटी ने प्रेमी संग मिल कर अपने माता पिता की गला रेत कर हत्या कर दी पुलिस को गुमरा करते हुए अज्यातियों को पर हत्या करने का आरोप लगाया पुलिस ने साच्चों के आधार पर मंगलवार दुपहर उसको हिरासत में लेकर जब पूश्ताच की तो देर साम उसने सच उखला पुलिस का दावा है कि प्रापर्टी हत्याने के लिए माता पिता की हत्या की गई कल पर्रा थाना चीतर में जो डबल मर्डर की घटना हुई थी जिसके अंदर एक बुजुर्ग दमपती को धारदार अत्यार से मार दिया गया था पुलिस ततकाल मौके पहुचे हमारे वरिष्ट अदिगारी मौके पहुचे और जब सबसे पूस्ताच करी घटास्तल का निरिक्षन किया फॉरंसिंग की टीम भी तो उसे यही स्पष्ट हुआ था कि यह संभवते जो घटना घटित हुई है वो परिवार के अंदर ही पतनी से विवाद चल रहा था और इसी के मुद्दे नजर उन दोनों जो उसके साले थे उनको नामित किया गया पुलिस ने अपनी तफ्तीश शुरू करी और पहले ही परीब एक डेट घंटे के अंदर ही क्लियर हो गया कि यह नामजद की गलत है और उसके पस्चात जब फ के रूप से जो निकल कर आया उसके अंदर कि उसने अपने जो उसका एक प्रेमी था रोहित उत्तम उसको उसने बुलवाय था और इससे पहले जो आया था उससे पहले उसने चूस के अंदर कुछ नशीला पदार्त मिला कर अपने भाई को और अपने माता-पिता को दे दिय जब दोनों भेवश होगे उसके पश्चाथ वो उसने उसको दर्वाजा खोलके बुला लिया और धार-धार हतियार से दोनों की हत्या कर दी जो लड़का था वो उपर छट पे सोया हुआ था इनिशली इन लोगों की जो तफिश में आया कि इनकी प्लैनिंग ती कि शाद और नशीला पदार्थ देने की कोशिश की गई जिससे कि वो उससे जाता है उसमें दो-तीन पहलू इसको करने का प्रयास किया गया पहला प्रेमी के साथ मिलकर उस बेटी ने तयार की ती दरसल घटना का पूरा प्लान सेना की जवान ने बनाय था जो प्रेमी का सगा भाई है प्लान के मताबिक माता पिता और भाई की हत्या करने का था पुलिस कमिशनर बिजय सिंग मीना ने बताया कि बर्रा दो इलाके में गन फ्रेक्टर से सेवा ने ब्रत्य मुन्ना लाल उत्तम पत्नी राजदेवी बेटा विपिन और बेटी कोमल के साथ रहते थे रहुल का छोटा भाई रोहित जो की रिक्सा चलाता है उससे भी कोमल की दोस्ती हो गई थी बेटी और रहुल ने करोनों की संपत्ती हत्याने के लिए माता पिता और बेटे विपिन को ठिकाने लगाने की योजना बनाई तीनों को जूस में बेहोसी की दवा देना था बेह तरीके से पूरी स्क्रिट तयार की गई इसके लिए वाटसप में सोसाइड नोट भी तयार कर लिया गया था लेकिन भाई विपिन को जब सुमार्क साम जरीला जूस दिया तो उसको उल्टी हो गए इससे उसकी मौत नहीं हुई और वह बच गिया लेकिन वह नसे में जरू कर दी इसके बाद मा को दूसरे कमरे में घसीट कर आगे वाले कमरे में लाए और उसकी भी गलारेत कर हत्या कर दी बेटी और सेना के जवान जो की कोमल का प्रेमी था उसने पूरी योजना बनाई थी और पूरी स्क्रिट तयार की थी दंपत्ति की हत्या के बाद भाई को आ भाई के बचने पर फिर से कोमल ने एक अलग योजना बनाई कि भाई के सस्राल वालों पर हत्या का दोस्त मर दिया जाए इस पर बेटी कुछ समय के लिए सफल भी हो गई बेटी ने अपने सस्रालियों पर नाम जद फाई यार दज करा दी पुलिस ने उनको हिरासत में भी ल अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें अगर आप फेस्बुक पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें